अब देखो, जैसा कि आप लोगों को पता है कि इसके बाद हम लोग पढ़ने वाले थे प्रश्नावली 7.3 को, ठीक। 7.2 को इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने सॉल्व कर लिया था, पूरा चैप्टर खत्म कर दिया। तो अब आप सब लोगों को पता है कि हम पढ़ने वाले हैं प्रश्नावली 7.3 को, लेकिन इस चैप्टर को पढ़ने से पहले हमें पहले समझना है कि इस चैप्टर में किस प्रकार के सवाल आपको मिलेंगे और अगर मिलेंगे तो उनको आप लगाओगे कैसे, ठीक। इस चीज़ के बारे में सबसे पहले हम लोग इस वीडियो में समझ लेते हैं, ठीक। इसके बाद हम लोग अगले वाले वीडियो में सॉल्व करेंगे प्रश्नावली 7.3 को, ठीक। सभी सवालों को सॉल्व करेंगे, लेकिन उससे पहले हम समझ तो लें ना कैसे सवाल मिलेंगे हमको इस प्रश्नावली में और उनको हम लगाएंगे कैसे। अगर हमको यही नहीं पता रहेगा, हम सीधा कूद जाएंगे उस चैप्टर में, तो फिर हमें समझ नहीं आएगा कि सवाल कैसे हैं, समझ में नहीं आ रहा सवाल कैसे लगाएं, ठीक, उसमें आएंगे, ठीक। तो सबसे पहले इन सवालों का मज़ा लेने के लिए सबसे पहले हमें इनका बेसिक सीखना पड़ेगा, ठीक। तो चलिए समझ लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर के बेसिक को। तो hey guys, this is Anshu and you are watching topic knowledge. तो देखो, सबसे पहले मैं आपको बता दूं ना, इस चैप्टर में जो जितने भी आपको सवाल मिलेंगे वो किस प्रकार से मिलेंगे। देखो, सबसे पहले आपको जैसे कि मान लो यहाँ पर ये समाकलन का चिन्ह है, सबको पता है, ठीक। अब देखो यहाँ पर आपको ऐसे सवाल मिलेंगे कि यहाँ पर सबसे पहले तो बटे वाले मिलेंगे, ठीक। अब इसके बाद यहाँ पर इस प्रकार से आपको सवाल लिखा रहेगा, ठीक। नीचे कुछ भी, ऊपर नीचे कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक। जैसे कि अब देखो यहाँ पर कोई ऐसी चीज़ देंगे जो आपको यहाँ मतलब इस बटे के नीचे जो होगा, ठीक, इतना सबसे पहले आपको क्या करना है, मान लेना है, ठीक। लेट का मतलब होता है माना। सबसे पहले आपको इस प्रश्नावली यानी 7.3 जब आप सॉल्व करेंगे तो इस प्रश्नावली को सॉल्व करने के लिए कोई भी सवाल है तो सबसे पहले आप नीचे जो लिखा हो आप उसके जगह पर कुछ ना कुछ मान लो, ठीक। जैसे कि मान लो, मान लो मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ ऐसे जो आपको समझ में आ जाए, ठीक, कॉन्सेप्ट ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पे लेता हूँ, यहाँ पर ई की पावर यक्स हो और उसके बाद यहाँ पर मान लो प्लस लिखा हो और ई की पावर माइनस यक्स हो, ठीक, और ऊपर लिखा हो ई की पावर यक्स माइनस ई की पावर माइनस यक्स, ठीक। मान लो ये सवाल है, ठीक। मतलब कि अब यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर कोई भी सवाल इस चैप्टर में अगर मिले आपको तो सबसे पहले जो बटे के नीचे यहाँ पर हर में जो लिखा है इसके स्थान पर आपको मान लेना है, ठीक। जैसे हम यहाँ पर इसके स्थान पर, देखो इसके स्थान पर आप कुछ भी मान सकते हो, ए बी सी डी जो भी आपको पता है, आ, कुछ भी मान सकते हो, मतलब कि टी वगैरह कुछ भी मान सकते हो, ठीक। आलू बैंगन टमाटर भिंडी, जो मतलब जो चीज़ आप मानना चाहते हो मान सकते हो। चलो हम यहाँ पर मान लेते हैं टमाटर, ठीक, मतलब टी मान लेते हैं, ठीक। अब यहाँ पर अब देखो इसके बाद मानने के बाद इसका हमें करना है अवकलन। अगर आपको नहीं पता है तो आप इसके पहले वाली सब वीडियो को देख लेना, ठीक। तो अब यहाँ पर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, ठीक।
अब यहाँ पर सबसे पहले इसका अवकलन करेंगे तो e की पावर एक्स का अवकलन e की पावर एक्स हो जाएगा, इसका भी अवकलन e की पावर एक्स ही होगा, ठीक, माइनस एक्स ही होगा, लेकिन यहाँ पर माइनस एक्स का दोबारा होगा तो यहाँ पर माइनस आगे आ जाएगा, ठीक। और यहाँ पर इसका ब्रैकेट लगाकर हम लिखेंगे यहाँ पर डी एक्स बराबर में डी टी, ठीक। इस तरीके से इसका हम अवकलन करेंगे। इसके बाद हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए यहाँ पर डी एक्स, ठीक। तो डी एक्स की वैल्यू चाहिए तो हम क्या करेंगे, ऐसा करते हैं इसी इतने में छोड़ देते हैं, ठीक। अब देखो जहाँ पर आपको e की पावर एक्स माइनस ई की पावर माइनस एक्स और डी एक्स, ठीक, जहाँ पर इतना आपको दिखे उसके स्थान पर आपको डी टी लिख देना, ठीक। अगर हम यहाँ पर देखें तो ऊपर क्या दिख रहा है, हमें यही तो दिख रहा है, तो इसके स्थान पर तो हम डी टी लिख देंगे, ठीक। तो यहाँ पर हम लिख देंगे इसके स्थान पर डी टी और उसके बाद इसके स्थान पर बटे में, ठीक, ऊपर हम लिख, एक लिख दे रहे हैं, ठीक। अब यहाँ पर देखो इसके स्थान पर तो टी माना है, ये देखो यहाँ पर, तो हम इसके स्थान पर टी लिख देंगे, ठीक। और इतने इसके स्थान पर हम लिखेंगे डी टी, ठीक, लिख दिए। अब इसका देखो, अब यहाँ पर समझ लो, यानी कि ये सूत्र होता है कि एक बटा यक्स हो, अगर इसका हमें समाकलन करना हो तो ये सूत्र होता है, इसका जो समाकलन होता है वो होता है लॉग, उसके बाद बटे में यहाँ पर कुछ भी हो उसको यहाँ पर आपको लिख देना है, ठीक, प्लस में सी ये जोड़ देना है, ये तो सब में जोड़ना पड़ता है, ठीक। अब यहाँ पर इसका फिर आंसर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा लॉग टी प्लस में सी, ठीक। अब टी की वैल्यू मतलब आपको रख देना, ठीक, टी आपने जिसके बराबर माना था, जैसे कि मैंने टी माना था इसके स्थान पर, ठीक, तो हमें टी की वैल्यू फिर से रख देना, ठीक। तो यहाँ पर हम लिखेंगे लॉग और टी के स्थान पर जो माना है उसको हम फिर से लिख देंगे यहाँ पर, ठीक, और प्लस में सी जोड़ देंगे, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। तो इस प्रश्नावली में जितने भी सवाल आपको मिलेंगे आपको इसी तरीके से, ठीक। और एक चीज़ बता दूं कि इस दे, देख लेना आप, इस प्रश्नावली में कोई भी आंसर आपको मिलेगा ना तो उनमें ये सूत्र तो पक्का लगेगा हंड्रेड परसेंट। ये जो आपको, ये जो मैंने अभी आपको सूत्र बताया ना, ये सूत्र आपको आ, हर एक सवाल में लगे, लगेगा, ठीक। इस सवाल मतलब इस प्रश्नावली में हर एक सवाल में यही सूत्र यूज होगा, ठीक। और भी सूत्र यूज हो लेकिन ये सूत्र तो पक्का ही अप्लाई होगा, ठीक। ऐसे सवाल आप मतलब ऐसे सवाल आपको लगाने हैं, ठीक। तो अब देखो ये आप तो समझ गए ना कि ऐसे मतलब कि सवाल आपको मिलेंगे। चलिए अब समझते हैं कि इस प्रश्नावली में अगर हम सॉल्व करेंगे तो सूत्र कौन-कौन से लगेंगे, चलिए उनको हम आपको बता देते हैं, ठीक। आ, तो और उनका आज हम आपको डेरिवेशन भी करके बताएंगे, ठीक। जैसे कि जैसे कि मान लो सबसे पहला सूत्र हमारा है, जैसे कि मान लो लिखा हो टेन एक्स लिखा हो, ठीक, टेन एक्स लिखा हो, टेन डी एक्स, ठीक। अब इसका समाकलन यानी कि मान लो कहीं पर टेन एक्स लिखा है, ठीक, साइन एक्स वाले तो हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं, ठीक, सबसे पहले वीडियो में साइन एक्स का जैसे कॉस एक्स होता है, ठीक। इसी तरीके से मान लो अगर हमें टेन एक्स का समाकलन करना हो तो टेन एक्स का समाकलन हम सीधा क्या लिखेंगे, अब इस इसके स्थान पर जो सूत्र होता है वो क्या होता है, इसको सबसे पहले हम आपको बताएंगे, ठीक। उसके बाद फिर हम आपको हम बताएंगे कि ये सूत्र कैसे बना है, क्यों इसका यही सूत्र होता है। चलिए मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि देखो इसका जो सूत्र होता है इसके बराबर होता है, मतलब इसका जो समाकलन होता है वो होता है लॉग सेक यक्स प्लस में सी, ये होता है। अब ये इसका सूत्र क्यों होता है, ठीक, मतलब इसका डेरिवेशन चलो करते हैं, ठीक। अब देखो यहाँ पर इसका हम करते हैं डेरिवेशन, देखो मतलब इसको हम सॉल्व करते हैं और ये आंसर आ जाएगा, ठीक, तो इसका डेरिवेशन हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इसको लेकर चलते हैं, तो टेन यक्स है, टेन यक्स को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं साइन यक्स बटे में कॉस यक्स, ठीक। अगर आपने थोड़ा सा भी अगर आपने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि टेन एक्स बराबर क्या होता है, साइन एक्स बटे में कॉस एक्स, ठीक। और आपने पढ़ा भी होगा, बिना पढ़े तो आप क्लास बारह में आ नहीं गए, ठीक। तो अब देखो यहाँ पर क्या होगा, बताया ना, जो हर है मतलब हर में जो है उसको आपको मानना है, ठीक, बताया ना। देखो यहाँ पर जितने सूत्र भी इस चैप्टर में जितने अप्लाई होंगे वो ऐसे ही होंगे, ठीक। देखो इसका भी आंसर ऐसे ही बना है, ठीक। देखो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, कॉस यक्स के स्थान पर, कॉस यक्स के स्थान पर हम टी मानेंगे, ठीक। अब टी मानेंगे, इसका कर देंगे अवकलन, जब इसका अवकलन करेंगे तो माइनस का हो जाएगा साइन यक्स डी यक्स बराबर में हो जाएगा डी टी। तो इसके स्थान पर साइन एक्स डी टी के स्थान पर हम क्या लिखेंगे, sorry sine x d x के स्थान पर हम डी टी लिखेंगे, ठीक। तो हम यहाँ पर लिखने वाले हैं, मतलब ये देखो लिखा है, ठीक, इसके स्थान पर हम लिख देंगे डी टी, ठीक। और यहाँ पर इस कॉस एक्स के स्थान पर मैंने टी माना तो चलो टी लिख देंगे, ठीक। और ये सीधा समान हो जाएगा लॉग, और उसके बाद टी की वैल्यू देखो लॉग टी हो जाएगा, ठीक। अब टी की वैल्यू क्या रखा था आपने, टी की वैल्यू रखा कॉस, ठीक। तो यहाँ पर हम लिख देंगे, तो देखो यहाँ पर हम लिख देंगे टी की वैल्यू में लिख देंगे लॉग और इसके स्थान पर लिख देंगे कॉस एक्स प्लस में सी, ठीक। और सॉरी यहाँ पर माइनस भी है तो ये माइनस यहाँ से लगाते चलो, ठीक। यहाँ पर ये माइनस भी आपको यहाँ पर लगा देना है, ठीक, क्योंकि माइनस यहाँ पर सूत्र से आ गया, ठीक। अब यहाँ पर ये माइनस लगा है और आपको पता है कि लॉग के आगे, ठीक, जैसे कि एन मान लो कि लिखा हो एन लॉग एम, ठीक, ये लॉग का मतलब ये ये लॉग का नियम होता है कि अगर कहीं पर एन लॉग एम लिखा है तो ये हो जाता है लॉग एम, और यहाँ पर लॉग के आगे जो भी लिखा होता है वो यहाँ पर पावर में आ जाता है, ठीक, मतलब घात लग जाता है, इसका घात बन जाता है, ठीक। तो ये बन जाएगा, ऐसे बन जाता है, ठीक। ये लॉग वाला नियम होता है, ठीक, आप सबको पता होगा। अब यहाँ पर ये जो माइनस है ये माइनस यहाँ पर लग जाएगा, ठीक, और जब कॉस में कॉस यक्स में ऊपर इसका पावर हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा, ठीक, क्योंकि इसके आगे एक छिपा होता है, ठीक। तो ये एक बन जाएगा माइनस एक। अब आपको पता है कि किसी भी चीज़ में अगर माइनस लगाए मतलब इन्वर्स लगाइए तो इसका मतलब हुआ कि इसको हम लिख सकते हैं एक बटा कॉस एक्स, ठीक, क्योंकि इसको ये जब बटे में नीचे आएगा तो ये इसका पावर प्लस में हो जाएगा, ठीक। अभी इसका पावर एक लिखा है लेकिन प्लस में लिखा है, ठीक, ये बन जाता है, ठीक। और एक बटा कॉस एक्स का मतलब क्या हुआ, सेक एक्स, ठीक। तो ये हमारा बन जाएगा लॉग और उसके बाद हो जाएगा कॉस एक्स का पावर माइनस वन, ठीक, प्लस में सी हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर ये इसको हम इसके स्थान पर हम सीधा लिख देंगे सेक, पता है ना सेक क्यों हुआ ये, ठीक, तो ये नीचे आ जाता हो जाएगा बस सेक, ठीक, तो ये हो जाएगा सेक एक्स प्लस में सी। तो इसीलिए टेन, देखो इसका डेरिवेशन करने पर क्या आता है, ठीक, टेन एक्स डी एक्स, ठीक, इसका जो समाकलन होता है वो होता है लॉग सेक एक्स प्लस में सी, ठीक, इसीलिए इसका सूत्र ये बना है, ठीक। तो समझ गए ना इसका डेरिवेशन कैसे करना है, ठीक। और भी सूत्र जो यूज होंगे वो चीज़ मैं आपको चलो बताता हूँ, ठीक। सभी सूत्र ऐसे ही हैं, तो कहीं पर अगर आपको टेन एक्स डी एक्स, ठीक, मतलब कहीं पर अगर आपको समाकलन करना हो और वहाँ पर टेन एक्स लिखा हो तो सीधा उसका उसके स्थान मतलब सीधा टेन एक्स के स्थान पर आपको लिखना है लॉग सेक एक्स, ठीक, ये चीज़ आपको लिखना है, ठीक। समझ लो इस चैप्टर में काम आएगा इसलिए बता रहे हैं। उसके बाद दूसरा सूत्र है, मान लो हमें कॉट एक्स कहीं पे लिखा हो, ठीक, इसका समाकलन क्या होता है, तो देखो इसका जो सूत्र होता है वो होता है लॉग साइन एक्स प्लस में सी, ये होता है इसका सूत्र, ठीक। तो चलिए इसको भी समझ लेते हैं ये क्यों हुआ, ठीक, चलिए इसके भी समझ लेते हैं ये कैसे बना, ठीक। देखो ये सिर्फ आपको पूरा नहीं याद रखना है, सिर्फ आपको कितना याद रखना है, देखो ये चीज़ मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि मान लो किसी वक्त आप सवाल मान मान लिया आप एग्जाम में बैठे हैं, ठीक, अब मान लिया आपका सवाल पूरा तो मतलब कोई बड़ा सा सवाल मान लिया आ गया, ठीक, उसके बाद आप पूरा सवाल लगा ले गए, लेकिन थोड़ा सा आपको भूल गए कि टेन एक्स का समाकलन क्या था, मान लिया सूत्र आप भूल गए कि लॉग से एक्स होता है, मान लिया इसको भूल गए, अब वहाँ पर थोड़ा मतलब इतने के खातिर आपको पूरा सवाल गलत हो जाएगा, आप उसको छोड़कर चले आएंगे। तो मान लिया आप भूल गए तो आप इस तरीके से इसको तो नहीं भूलेंगे ना कि साइन एक्स बटे में कॉस एक्स होता है, इसको आप खुद सॉल्व कर लेना, खटाक से सॉल्व करने के बाद इस सूत्र को बना लेना, समझ जाएंगे कि टेन एक्स का यानी सूत्र क्या होता है, ठीक। तो इसलिए दो देखो अगर आपको समय बचाना है तो आपको सीधा टेन एक्स का समाकलन क्या होता है इसको याद रखना है, खटाक से इसको बता देना है, ठीक, सीधा लिख देना है, सवाल आपका लग जाएगा खट्टा दे, ठीक। लेकिन आपको समय अगर भाई अगर याद ही नहीं तो समय फिर मजबूरी है, फिर समय लगाना ही पड़ेगा, ठीक, क्योंकि सवाल भी गलत करके आएंगे तो फिर, ठीक, तो हम इस ऐसे कर सकते हैं, ठीक। लेकिन समय बचाने के लिए आपको ये जो कोठा हम बना रहे हैं, ठीक, ये सब सूत्र आपको मेन मेन जो सूत्र हैं इनको याद कर लेना, ठीक। अब ये जो वीडियो आप देख रहे हो इसके बाद अगर आप चैप्टर को पढ़ना प्रश्नावली 7.3 को, तो उसको पढ़ने से पहले आप इन सभी सवालों को याद, सॉरी इन सभी सूत्रों को आप याद कर लेना, ठीक। जैसे ये है, उसके बाद यहाँ पर ये जैसे कोठा बना दिया, ठीक, तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है कॉट एक्स डी एक्स इसका संकलन होता है लॉग साइन एक्स, ठीक, प्लस में सी ये होता है, और प्लस में सी याद रखने की जरूरत नहीं है तो जोड़ देना, ठीक। तो सीधा कॉट एक्स का समाकलन ये होता है लॉग सेक लॉग साइन एक्स, ठीक, बस ऐसे याद रखना है। अब इसका चलिए भी इसका भी डेरिवेशन करते हैं। अब देखो यहाँ पर सबसे पहले हमारा क्या था, कॉट यक्स डी एक्स, ठीक। अब यहाँ पर भी आपको पता है कि इसके स्थान पर क्या होता है, कॉस एक्स बटे में साइन यक्स होता है, ठीक, डी एक्स। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम आपको बताएं ना, यहाँ पर सबसे पहले आपको हर के स्थान पर मान लेना, ठीक। तो यहाँ पर लिखेंगे माना साइन एक्स बराबर में टी, तो ये हो जाएगा, इसका समाकलन करेंगे तो कॉस एक्स हो जाएगा, ठीक, सॉरी अवकलन करेंगे तो कॉस एक्स हो जाएगा, उसके बाद में डी एक्स हो जाएगा बराबर में डी टी हो जाएगा, ठीक। अब हम क्या करेंगे, देखो इसके स्थान पर, इसके स्थान पर तो हम डी टी लिख देंगे और यहाँ पर इसके साइन के स्थान पर टी लिख देंगे, डी टी हो जाएगा, ठीक। सीधा से हो जाएगा लॉग, उसके बाद टी हो जाएगा और टी की वैल्यू क्या रखोगे, टी की वैल्यू रखना है हमें साइन एक्स, ठीक। तो हम डायरेक्ट कर दिए साइन एक्स प्लस में सी, तो ये इसका आंसर हो गया, ठीक। तो ये इसका सूत्र हो गया। चलिए अब इसके बाद अगला सूत्र बताते हैं आपको। देखो इस चैप्टर में जो मतलब सूत्र यूज होंगे वो चार सूत्र हैं, ठीक। कौन कौन से, एक है टेन, एक है एक मतलब टेन हो गया, दूसरा कॉट हो गया, तीसरा सेक हो गया, चौथा कॉसेक हो गया, ठीक। तो सेक का देखते हैं, मतलब कि सेक यक्स डी यक्स, ठीक। अगर ये लिखा हो तो इसका समाकलन क्या होता है, ठीक। तो इसके समाकलन के लिए आ, सूत्र जो होता है वो दो होते हैं, ठीक। एक होता है मतलब पहला होता है सेक यक्स प्लस में टेन यक्स, ठीक, प्लस में सी होता है, ठीक। अब देखो मतलब इसके लिए सूत्र एक और होता है, वो होता है लॉग टेन, उसके बाद होता है पाई बाई फोर प्लस में यक्स बाई टू प्लस में सी, ठीक, ये एक सूत्र होता है। तो देखो इसके लिए दो सूत्र होते हैं, ठीक, दोनों सूत्र आपको याद रखने हैं, ठीक। आ, देखो चाहे जो आप सूत्र यूज करें, ठीक, मतलब जैसे कि अब आपके किताब में जो आंसर लिखा है, ठीक, उसको मैच कराने के लिए जो आपको सूत्र यूज करना पड़, मतलब जो ज़रूरत पड़ेगा वही आप यूज करेंगे, ठीक। और वैसे कि वैसे तो मान लो आप एग्जाम में बैठे हो, आपको पता ही नहीं कौन सा, कौन सा सूत्र लगाने पर आपका आंसर आएगा, ठीक, तो आप दोनों में से कोई भी सूत्र लगा देंगे तो सही माना जाएगा, ठीक, क्योंकि भाई होते हैं तो फिर लगाना तो पड़ेगा ही, ठीक। अब अब पता थोड़ी कि हमको पहले वाला लगाना है या दूसरा वाला लगाने से आंसर आएगा, ठीक, तो इसलिए बता रहे हैं। अब यहाँ पर देखो सेक एक्स के स्थान पर दोनों सूत्र आपको याद रखने हैं, ठीक, दोनों का हम चलो डेरिवेशन बताते हैं, ठीक। चलिए सबसे पहले पहला समझते हैं, ठीक। अच्छा यहाँ पर सबसे पहले ये समझ लो कि ये दो मतलब ये दोनों मतलब नहीं है, देखो ये क्यों आया है, मतलब ये वाला जो है ये आया है इसी को सॉल्व करने से, ठीक। मतलब आप इतना अभी आपको हम सब बता रहे हैं, ठीक। देखो आप इतना जब सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने के बाद यहाँ पर ये जो मैंने लिखा है ना, ये इसी को सॉल्व करने पर आया, ठीक। मतलब इसको अगर आप आगे आगे सॉल्व करोगे तो ये ये बन जाता है, ठीक, इसलिए इसका दो सूत्र बताया गया है, ठीक। वैसे दोनों है सेम ही, बट इसको देखो, इसको अगर इतने में छोड़ दो तो ये हो जाता है, लेकिन इसको अगर इतने सिर्फ इतने में सेक एक्स प्लस में टेन एक्स, इसको जब आगे सॉल्व करो तो ये बन जाता है, ठीक। अभी इसको सॉल्व करा के बता रहे हैं, ठीक। सबसे पहले चलो इसका डेरिवेशन देखते हैं। यहाँ पर होता है सेक यक्स डी एक्स, ठीक। तो इसको हम लिख सकते हैं, देखो इसके लिए मतलब इस सूत्र को बनाने के लिए, इसके डेरिवेशन के लिए आपको क्या करना है, इतने से ऊपर नीचे गुणा कर देना, ठीक। तो देखो सेक यक्स जो लिखा है ना, इसको तो पहले लिखा ही रह देने देंगे, ठीक। उसके बाद हमें क्या करना है, यानी सेक यक्स प्लस में टेन एक्स, ठीक। इससे गुणा करना है, जैसे मैंने ऊपर गुणा कर दिया, अब नीचे इसी से भाग कर देंगे, ठीक। सेक एक्स प्लस में टेन एक्स, ठीक, ये हो गया, ठीक, समझ रहे हैं ना आप। इतने से सेक एक्स प्लस में टेन एक्स, इससे ऊपर नीचे आपको भाग कर देना है, ठीक। अब यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है, अब यहाँ पर जो हर है इसका हमें क्या करना है, इसके स्थान पर मुझे मान लेना है, ठीक। यहाँ पर हम मान लेंगे प्लस में टेन एक्स बराबर में टी मान लेंगे, ठीक। और यहाँ पर अगर हम सेक एक्स का जब अवकलन करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सेक एक्स इंटू में टेन एक्स प्लस में इसका जब यानी कि अवकलन करेंगे तो हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, ठीक। और इतने पूरे को हो जाएगा डी एक्स बराबर में डी टी हो जाएगा, ठीक, बराबर में डी टी हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो दोनों में सेक मिल रहा है तो सेक हम कामा ले लेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा सेक और ब्रैकेट में देखो जब सेक कामा ले लिया तो सेक तो यहाँ से हट गया, तो हो जाएगा टेन, और यहाँ पर दो सेक थे तो यहाँ पर एक और बचेगा, ठीक, बराबर में डी एक्स बराबर में डी टी हो जाएगा, ठीक। देखो इतने के स्थान पर हमें लिखना है डी टी, तो अगर आप ध्यान दें तो ऊपर यही तो लिखा है, तो इसके स्थान पर हम लिख देंगे सीधा सीधा एक बटा, और देखो नीचे वाले इसके स्थान पर टी माना है तो यहाँ पर टी लिख देंगे, और ऊपर वाला जो है ये ये इतना, इतने के स्थान पर हम लिख देंगे डी टी, ठीक। अब आप सिंपल सा हो गया, बस सीधा सा, बस सीधा सा हो गया सिंपल सा। अब हो जाएगा लॉग टी प्लस में सी, बस हो गया आंसर। अब टी की वैल्यू रख दो तो ये बन जाएगा लॉग, उसके बाद हो जाएगा टी की वैल्यू था सेक एक्स प्लस में टेन एक्स प्लस में सी, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। हाँ, अब हम कह रहे थे कि दूसरा वाला जो आंसर बनाए वो कैसे बनाए, देखो इसी को और सॉल्व करने पर आगे बनेगा, ठीक। तो हम क्या सॉल्व करेंगे, सेक एक्स प्लस में टेन एक्स, इसको हम और आगे सॉल्व करते हैं मान लो, ठीक। तो देखो इसको हम लिखेंगे, देखो सेक को लिखेंगे एक बटा कॉस एक्स लिख सकते हैं, ठीक, प्लस में टेन को लिख सकते हैं हम क्या, साइन एक्स बटे में कॉस एक्स, ठीक। दोनों में क्या है, हर बराबर है, तो वन प्लस में साइन एक्स बटे में कॉस एक्स हर बराबर है, तो ऐसे लिख सकते हैं, ठीक। तो चलिए यहाँ पर समझते हैं अब इसके बाद हम क्या करेंगे, ठीक। देखो अब इसके बाद आपको क्या करना है, इसको थोड़ा से अब थोड़ा सा ध्यान देना है यहाँ पर, ठीक, थोड़ा से आ, मैं आपको बताता हूँ। देखो इसको हम लिख सकते हैं, देखो साइन एक्स को हम कैसे लिख सकते हैं, देखो साइन एक्स के स्थान पर मैं लिख सकता हूँ कॉस माइनस का कॉस, क्यों माइनस लिखा है अभी मैं आपको सब क्लियर कर रहा हूँ, ठीक। देखो पहले देख लो माइनस और ये लिख सकते हैं पाई बाई टू प्लस में एक्स लिखेंगे, ठीक। ये पाई बाई टू का मतलब होता है नब्बे अंश, ठीक। और बटे में यहाँ पर नीचे क्या लिख देंगे, देखो ये इसके स्थान पर हम लिख सकते हैं साइन pi by two plus में यक्स, ठीक, ये लिख सकते हैं, ठीक। इसके स्थान पर देखो साइन के स्थान पर मैंने क्या लिखा, माइनस का cos pi by two plus में यक्स, ठीक। कॉस एक्स के स्थान पर मैंने लिखा sine pi by two plus में यक्स, पाई बाई टू का मतलब नब्बे अंश प्लस में यक्स, ठीक, ये हो गया। अब इसके बाद अच्छा यहाँ पर सबसे पहले समझते हैं कि मैंने यहाँ पर माइनस मतलब साइन के स्थान पर माइनस कॉस नब्बे प्लस यक्स क्यों लिखा, ठीक, इसको समझते हैं। और यहाँ पर मैंने प्लस क्यों लिखा, यहाँ पर मैंने माइनस क्यों नहीं लगाया, ठीक। अगर कन्फ्यूजन है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। देखो अगर आपको याद हो तो साइन नब्बे प्लस थीटा बराबर क्या होता है, नब्बे प्लस थीटा बराबर क्या होता है, ठीक, तो इसके बराबर होता है कॉस थीटा, वो भी क्या प्लस का। और अगर मैं आपको कहूँ कि कॉस नब्बे प्लस थीटा बराबर क्या होता है, तो ये होता है माइनस का साइन थीटा, ठीक। अगर आपको याद नहीं है तो मैं आपको बता दूँ ट्रिक, थोड़ा सा जल्दी से याद करने की ट्रिक बता दूँ, ठीक। देखो ये आपको याद रखना है अष्टक, ठीक, अष्टक याद करना है। तो अष्टक में सबसे पहले ये होता है, यहाँ पर ए लिखना है, एस को यहाँ पर लिखना है, टी को यहाँ पर लिखना है, सी को यहाँ पर रखना है, ठीक, समझ गए ना। एस का मतलब होता है साइन, और साइन का उल्टा क्या होता है कॉसेक। तो साइन और कॉसेक मतलब यहाँ पर इस वाले कोठा में जो भी आएगा वो उसमें साइन और कॉसेक प्लस में रहेगा। इसमें टेन और टेन का उल्टा क्या होता है कॉट, तो टेन और कॉट इसमें प्लस रहेगा और इसमें कॉस और सेक प्लस रहेगा, ठीक। देखो यहाँ पर इस कोठा में होता है नब्बे माइनस थीटा, और किसी दिन आपको एक सेपरेट वीडियो बनाकर हम आपको ये सब याद करा देंगे, ठीक। वहाँ पर आपको हम ट्रिक बता देंगे ताकि आपको याद हो जाए। आप कभी भी जैसे भूल गए, जैसे मान लो मैं भूल गया कि नब्बे प्लस थीटा बराबर क्या होता है, तो अब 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 हम क्या करें, ठीक। तो उसके लिए मैं आपको ट्रिक बता दूंगा, आप इस तरीके से निकाल के खटाक से आप समझ लेना कि साइन मतलब प्लस में होता है या माइनस में होता है, ठीक। तो ऐसे क्योंकि बहुत कन्फ्यूजन होता है ऐसे सूत्रों में, ठीक। तो इसके लिए किसी दिन हम एक अलग से वीडियो बना देंगे जहाँ पर आपको हम करिया अच्छे समझा देंगे और आपको फिर कोई भी दिक्कत ना हो सॉल्व करने में सवाल, ठीक। अब देखो यहाँ पर एक सौ अस्सी, सॉरी नब्बे प्लस थीटा होता है और सॉरी नब्बे माइनस थीटा होता है, ठीक। और इसमें होता है नब्बे प्लस थीटा होता है, ठीक। और इसमें होता है एक सौ अस्सी माइनस थीटा, इस मतलब इसमें दो होते हैं नब्बे, और इसमें भी होता है तीन सौ साठ प्लस थीटा, ठीक। आपको यहाँ पर याद रखना है। और यहाँ पर नब्बे प्लस थीटा होता है और एक सौ अस्सी माइनस थीटा होता है, ठीक। और उसके बाद इसमें होता है एक सौ अस्सी प्लस थीटा और इसमें होता है दो सौ सत्तर माइनस थीटा होता है, ठीक। और इसके बाद इसमें होता है दो सौ सत्तर प्लस थीटा होता है और यहाँ पर होता है तीन सौ साठ माइनस थी, थी, मतलब थीटा होता है, ठीक।
और इसके बाद इतना समझ गए ना। देखो अब यहाँ पर न, साइन नब्बे प्लस थीटा किसमें आएगा, इसमें आएगा। तो आपको पता है कि ना साइन नब्बे प्लस थीटा इसमें आएगा, तो आपको पता है कि इसमें अगर कोई देखो इसमें साइन नब्बे प्लस थीटा जितने होंगे, अगर साइन नब्बे प्लस थीटा है तो वो प्लस में होगा। और उसके बाद इसका उल्टा क्या होता है, कॉसेक, यानी इसमें साइन और कॉसेक नब्बे प्लस थीटा अगर है तो प्लस में होगा। उसके बाद साइन और कॉसेक एक सौ अस्सी माइनस थीटा है तो भी वो प्लस में होगा, ठीक, साइन और कॉसेक प्लस में होगा, ठीक। अब यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर अगर आ गया कॉस नब्बे प्लस थीटा, तो देखो यहाँ पर साइन और कॉसेक को छोड़कर सब माइनस होते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर कॉस आ गया, तो ये देखो यहाँ पर कॉस नब्बे प्लस थीटा बराबर माइनस साइन थीटा हो गया, ठीक। और यहाँ पर साइन नब्बे प्लस थीटा बराबर कॉस थीटा, क्यों, क्योंकि यहाँ पर देखो प्लस में होता है, ठीक। ये किसी दिन आपको ट्रिक हम अच्छे से इसको बता देंगे, समझा देंगे, ठीक, कैसे आपको यूज करना है, ठीक, समझ गए ना। अब देखो यहाँ पर लिखा था वन प्लस में साइन एक्स, तो आपको पता है कि कॉस नब्बे, ये देखो कॉस नब्बे प्लस थीटा बराबर माइनस का साइन होता है, ठीक, आ, होता है। और उसके बाद साइन नब्बे प्लस थीटा बराबर क्या होता है, कॉस थीटा होता है। अब यहाँ पर इसको और इसको भी पता है कि आ, मतलब ये देखो अब यहाँ पर समझो, यहाँ पर थीटा के स्थान पर साइन यक्स है तो मैंने यक्स लिखा, ठीक। अब यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर वन, हमको बीच में क्या लाना है, प्लस लाना है, ठीक। तो यहाँ पर हम लिखा, हमने लिखा माइनस ये नब्बे और प्लस में यक्स लिखा, ठीक। और यहाँ पर ये बताओ कि मान लो मैं यहाँ पर अगर प्लस लिखता, ऐसे मान लो ये इतना, मान लो यहाँ पर प्लस में है, ठीक। अगर मैं यहाँ पर प्लस पहले से ही लिख देता तो यहाँ पर इसका आंसर क्या आता है, ये आता है, देखो यहाँ पर देखो माइनस का साइन थीटा, ठीक। मान लो कि यहाँ पर मैंने प्लस में लिख दिया, ठीक। यहाँ पर मान लो कि मैं ऐसे प्लस कॉस नब्बे प्लस थीटा लिखता, ठीक। तो यहाँ पर इस देखो ये होता वन माइनस, इसके स्थान पर क्या हो जाता, साइन यक्स हो जाता, ठीक, या थीटा मान लो थीटा हो जाता है, साइन थीटा हो जाता है, ठीक। अगर मैं प्लस बीच में लिखता तो इसका आंसर ये आता, ठीक, लेकिन हमें ऐसा लिखना है कि इसका आंसर ये आना चाहिए, ठीक, इसलिए मतलब बता रहे हैं, समझा रहे हैं। देखो अब यहाँ पर इसका तो आंसर हो जाएगा साइन माइनस का साइन होगा ना, तो अब यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे तो वन प्लस में साइन थीटा हो जाएगा, ठीक। तो कहने का मतलब है आप इसको ऐसे चेंज कर सकते हो, ठीक। माइनस में क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पर हमें प्लस बाद में इसका आंसर आ जाए, ठीक, तो ये होता है। और यहाँ पर मैंने कॉस एक्स के स्थान पर क्यों लिखा, क्योंकि साइन प्लस में क्यों लिखा, क्योंकि साइन नब्बे प्लस थीटा बराबर कॉस ही तो थीटा होता है, मतलब प्लस में होता है, तो इसलिए प्लस में लिख दिया, ठीक। अब यहाँ पर देखो आपको पता है कि कॉस मतलब अगर कॉस यक्स हो या टू यक्स हो, जैसे कि मैं आपको बताना चाहता था कॉस टू यक्स बराबर, तो देखो यहाँ पर क्या सूत्र होता है आपका, one minus two sine square x होता है, मतलब ये एक सूत्र होता है, ठीक। अब देखो यहाँ पर ये दुगना होता है और यहाँ पर इसका जो कोण होता है वो आधा होता है, मतलब इसका ये आधा होता है, ठीक है, साइन वाला। अब यहाँ पर देखो अगर यहाँ पर ये है तो यहाँ पर हो जाएगा minus two sine square x by two, आधा हो गया, ठीक, क्योंकि इसका ये यक, मतलब आधा यक्स बाई टू हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर देखो सबसे पहले यहाँ पर अगर हम देखो इसका किसी भी चीज़ का आधा करने का मतलब क्या होता है, दो से भाग कर देना, ठीक। अब यहाँ पर अगर मैं इसका सूत्र बनाऊँ, मतलब इसका सूत्र बनाऊँ इसी वाले सूत्र से, ठीक, तो ये हो जाता, ये लिखा है हमारा पाई बाई टू यक्स, ठीक, बराबर में ये सूत्र, इसका सूत्र कैसे बन जाएगा, ये बन जाएगा वन माइनस उसके बाद टू साइन स्क्वायर और उसके बाद मतलब देखो ये आधा होता है, यहाँ पर जो लिखते हैं आधा लिखते हैं, इसका आधा लिखते हैं, तो इसका आधा क्या हो जाएगा, इसका आधा का मतलब हुआ कि दो से भाग कर देना, पाई बाई टू प्लस में यक्स, इसको दो से भाग करेंगे तो इसके नीचे एक मानेंगे, पलट देंगे तो दो यहाँ पे हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा पाई बाई प्लस में यक्स, एक ऊपर मतलब सबसे नीचे वाला सबसे ऊपर हो जाता है तो एक ऊपर हो जाएगा, दो नीचे हो जाएगा, तो दो से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखो इसको दो को दो से मतलब अंदर गुणा कर देंगे तो हो जाएगा दो दूना चार प्लस में और यहाँ पर हो जाएगा यक्स बाई टू, ठीक। तो कहने का मतलब है ये हमारा बन जाएगा पाई बाई, मतलब इसका आधा क्या हो जाएगा पाई बाई फोर प्लस में यक्स बाई टू, ये बन जाएगा इसका आधा, ठीक। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो माइनस वाला है, साइन वाला माइनस वाला है, इसको इधर भेज देंगे और ये जो पूरा कॉस वाला है इसको इधर भेज देंगे, ठीक। तो यहाँ पर ये हो जाएगा two sine square pi by four plus में यक्स बाई टू। सूत्र कैसे बनाना है ना सब मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक। One minus cos x by two plus में यक्स, ठीक, ये है, ठीक। तो देखो अब यहाँ पर यही तो लिखा है, ठीक, इसके स्थान पर हम इसको फिर लिख सकते हैं, ठीक। तो हम यहाँ पर लिख देंगे, ठीक। तो यहाँ पर हम लिखे दे रहे हैं two sine square pi by four plus में यक्स बाई टू, ठीक। उसके बाद बटे में इसके स्थान पर हम क्या लिख सकते हैं, देखो इसके स्थान पर वो साइन टू यक्स वाला आपने पढ़ा ना, टू साइन यक्स इंटू में कॉस यक्स। तो यहाँ पर भी देखो ये क्या होता है, ये आधा होता है, मतलब यहाँ पर जो कोण होता है इसका आधा होता है। तो यहाँ पर अगर मान लो ये लिखा है तो इसका आधा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू साइन, आधा का मतलब यही तो होगा, ठीक। तो ये हो जाएगा sine pi by four plus में यक्स बाई टू और इंटू में कॉस, अरे कॉस, ठीक, पाई बाई फोर प्लस में यक्स बाई टू हो जाएगा, ठीक। देखो ये साइन दो है तो यहाँ पर एक से काट देंगे और दो से दो काट देंगे, और यहाँ पर अगर हम देखें तो ये क्या बचा है, देखो ये साइन बटे में ये कॉस, बस यही बचा है। तो साइन बटे में कॉस क्या होता है, टेन होता है, टेन लिख देंगे, दोनों का कोण सेम है तो यहाँ पर हो जाएगा पाई बाई फोर प्लस में यक्स बाई टू प्लस ए, ये क्या लिख दिया, ठीक। अब यहाँ पर ये हो जाएगा, ठीक, ये ये क्यों मिले मैंने लिख दिया, ठीक है, समाकलन का चिन्ह नहीं है, ठीक। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब है इसको हम सॉल्व कर रहे थे ना, सेक एक्स प्लस में टेन एक्स, ठीक। तो देखो इसको सॉल्व करने के बाद हमें यही मिलता है कि नहीं मिलता, ठीक। तो हम क्या करेंगे, इसके स्थान पर इसको लिख लिख सकते हैं, ठीक। तो इसीलिए यहाँ पर जो सूत्र था आपका किसका था, सेक यक्स डी एक्स बराबर में ये था लॉग सेक यक्स प्लस में टेन यक्स प्लस में सी होता है। इसीलिए मैंने कहा कि देखो इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा, तो इसलिए आप बोल सकते हो ये भी सूत्र बोल सकते हो, ठीक, tan pi by four plus में एक्स बाई टू, ठीक। तो इसीलिए मैंने कहा कि इसके स्थान पर दो सूत्र होते हैं, ठीक। रीजन समझ गए ना सब। चलिए एक सूत्र और बचा है उसको भी देख लेते हैं। तो देखो यहाँ पर इसका जो सूत्र हो जाएगा मतलब कॉसेक यक्स डी एक्स, ठीक, इसके स्थान पर जो सूत्र होते हैं वो भी दो होते हैं, ठीक। कौन कौन से, एक होता है लॉग और उसके बाद होता है ब्रैकेट में कॉसेक यक्स माइनस में कॉट यक्स प्लस में सी होता है, ठीक। और दूसरा होता है लॉग और उसके बाद यहाँ पर ब्रैकेट लगा दो और उसके बाद हो जाता है टेन यक्स बाई टू और प्लस में सी, ठीक। अब आपको फिर पता हो गया होगा कि इसको अगर हम आगे सॉल्व करें तो हमें ये मिलेगा, ठीक, टेन यक्स बाई टू, ठीक। तो चलिए सबसे पहले इसको समझते हैं कि ये सूत्र कैसे बना, ठीक। तो यहाँ पर क्या लिखा हमारा, कॉसेक यक्स डी एक्स, ठीक। तो यहाँ पर भी हमें क्या करना है, कॉसेक यक्स डी एक्स में हमें क्या करना है, इतने से ऊपर नीचे गुणा करना है, ठीक। तो कॉसेक यक्स माइनस में कॉट यक्स, ठीक, और बटे में लिखना है नीचे भी कॉसेक यक्स माइनस में कॉट एक्स, ठीक, इसका लिखना है डी एक्स, ठीक। अब यहाँ पर देखो इसके स्थान पर हमें टी मानना है तो ऊपर वाला मिल जाएगा, ठीक। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, माना कॉसेक यक्स माइनस में कॉट एक्स बराबर में टी मान लेंगे और इसका जब अवकलन करेंगे तो इसका अवकलन क्या हो जाएगा, माइनस का कॉसेक यक्स इंटू में कॉट एक्स माइनस में इसका हो जाएगा कॉसेक स्क्वायर यक्स बराबर, और उसके बाद पूरा ब्रैकेट हो जाएगा डी एक्स। देखो ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, ठीक, क्योंकि यहाँ पर माइनस है और इसका सूत्र भी माइनस में होता है, तो माइनस माइनस प्लस बराबर में डी टी हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद में अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर दोनों में कॉसेक कॉसेक मिल रहा, तो यहाँ पर हम कॉसेक यक्स कामा ले लेंगे। तो देखो जो प्लस में उसको पहले लिखेंगे, ठीक। ये यहाँ पर दो कॉसेक थे तो यहाँ पर एक कॉसेक बचेगा, एक कॉसेक तो कट जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर माइनस लगा, माइनस लगाएंगे, कॉसेक हट गया, यहाँ पर क्या बचा, cot, cot x d x बराबर में डी टी हो गया, ठीक। इसके स्थान पर हम लिखेंगे डी टी। अब यहाँ पर सीधा से लिख देंगे तो ये सीधा से हमारा हो जाएगा एक बटा टी डी टी हो जाएगा, ठीक। और ये हो जाएगा लॉग टी प्लस में सी, ठीक। और यहाँ पर लॉग टी की वैल्यू जब रखेंगे तो हो जाएगा कॉसेक यक्स माइनस में कॉट एक्स प्लस में सी, ठीक, ये हो गया, ठीक। इसी को जब आप आगे सॉल्व करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, टेन यक्स बाई टू, ठीक। चलो इसको हम सॉल्व नहीं करा रहे हैं, इसको आपको सॉल्व कर लेना, ठीक, बता दे रहे हैं कैसे करना है। देखो यहाँ पर भी हो जाएगा एक बटा, इसके स्थान पर हम लिख सकते हैं एक बटा साइन एक्स माइनस में इसके स्थान पर सेक कॉस एक्स बटे में साइन एक्स लिख सकते हैं, ठीक, ये लिख सकते हैं। अब यहाँ पर हर बराबर है तो इसको लिख सकते हैं वन माइनस कॉस एक्स बटे में साइन एक्स लिख दे, लिख देंगे, ठीक। अब यहाँ पर देखो वही सूत्र लगेगा जो आपको पहले लिखा, ठीक। इसके स्थान पर लिख सकते हो two sine square x by two, और यहाँ पर नीचे लिख सकते हो इसके स्थान पर two x by two into में कॉस एक्स बाई टू। यहाँ से यहाँ काट दोगे, इससे ये काट दोगे तो यहाँ पर साइन एक्स बाई टू बटे में कॉस एक्स बाई टू का मतलब क्या हो जाएगा, साइन एक्स बाई टू, ठीक हो गया। बस इसका सीधा सा बस ऐसे लगाना है, ठीक, समझ गए ना। अब यानी कि ये चारों सूत्र आपके हो गए, ठीक। चारों सूत्र मैं आपको दिखा देता हूँ कौन कौन से हैं। देखो कॉसेक वाला तो आपका ये हो जाएगा, ठीक, कहाँ गया, ये लिखा है, ठीक। तो कॉसेक वाला एक ये हो जाएगा और सेक वाला होता है यानी सेक बराबर क्या होता है, लॉग सेक एक्स प्लस में टेन एक्स बटे में बटा वटा कुछ नहीं होता, मतलब नीचे दूसरा जो सूत्र है वो क्या है, log tan pi by four plus में एक्स बाई टू, ठीक। और उसके बाद एक और सूत्र होता है टेन वाला, ठीक। अब टेन का क्या होता है, टेन का होता है लॉग सेक एक्स, ठीक। तो ये हो गया। और कॉट का सूत्र होता है लॉग साइन एक्स, ठीक। तो ये चारों सूत्र थे, इन चारों सूत्र को आपको याद रखना है। अब इसके बाद हम अगला चैप्टर पढ़ेंगे प्रश्नावली 7.3 को, ठीक। तो वहाँ पर चारों सूत्र आपको याद हो जाएंगे अगर तो ना बहुत स्पीड में आप लगा ले जाओगे सवाल को, ठीक, और बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा, ठीक। तो आई होप आप समझ गए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर डेली इस तरह के एजुकेशनल वीडियो मिलते रहते हैं। सो, अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें अगर आपको पसंद आया है तो। सो, चलते हैं, मिलेंगे किसी अगले वीडियो में। So thanks for watching and see you again in next video.